जीव का जन्म मरन मानने में दोस्त वादी लोग जिसके अन्यता बाव की कल्पना करते हैं उस प्रकृतिका विशय क्या है और उसकी कल्पना में क्या दोस हैं इस पर कहते हैं समस्त जीव स्वभाव से ही जरा मरन से रही थे उसके जरा मरन स्विकार करने वाले लोग इस विच स्पुन विकारोंस रही थे कौन संपुन दर्म याथ समस्त जीवात्म स्वबावत यानी प्रकूती से ही ऐसे स्वबावाले उने पर भी जरामुरण के पिच्षक के समान इच्छा करने वाले याथार रज्युमे सर्ब की बाति आत्मा में जरामुरण की कल्पना करने वाले जीव उसकी मनीशा जन्ममरण की चिंता से अर्थार्थ उस भाव से भावित होने के दोस्वस अपने स्वभाव से चुत्त विच्डित हो जाते हैं। संख्य मतामली के मत के कारण ही कारिया है उसके सिद्धान तनुसार कारण ही उपन होता है कि जब की वह जन्मा लेने वाला है तो अजन्मा कैसे हो सकता है और भिन्न विद्रिन होने पर भी नित्य कैसे हो सकता है। जिस वादी के मत में मृतिका के समान उपादान कारण ही कार्य है अथार्थ जिसके मत में कारण ही कार्य रूप में परेणित होता है उसके इस दानतानुसर प्रदानादी कारण अजन्मा होता हुआ भी महतादी कार्य रूप से उत्पन होता है ऐसा इसका अक्तात पर्य है किन लोक में कभी नित्य नहीं देखे गए वह अपने एक देश में विदिर्ण होता है तता आज वह नित्य भी है यह तो उसका विरुद्ध कथनी है, ऐसा उसका अभिपराय है, उपयुक्त अभिपराय का ही फ़र्ष्टी करण करने के लिए कहते हैं, यदि कारण से कार्य की अभिनता है, तब तो तुमारे मत में कार्य भी अजन्मा है, और यदि ऐसी बात है, तो उत्पन होने वाले कार्य से अभ सिद्ध होती है, कि कार्य भी अजन्मा है, किन्तो कार्य है और अजन्मा है, ये तुमारे कथन में एक दूसरा विरोध है, इसके सिवा कार्य और कारण के अन्यंता होने पर उपति सिल कार्य से भिन, उसका कारण नित्य और निश्चल कैसे रह सकता है, ये ऐसा कभी नहीं हो सकता कि मुर्गी का एक अंस्तो पकाया जाए और दूसरा संतानपति के योग्या रखे बनाये रख जाए इसके सिवा और भी जिसके मत में अजन्मा वस्तु से ही वस्तु से ही किसी कार्य की उत्पति होती है उसके पास निश्चे ही इसका कोई द्रस्टांत नहीं है और यदि जात पदार से ही कार्य की उत्पति मानी जाए तो अन्यता उपस्तित हो जाती है जिस वादी के मत में अजन्मा वस्तु से कार्य की उत्पति होती है उसके पास निश्चे ही कोई द्रस्टांत नहीं है इतार था अतात पर यह हुआ कि द्रस्टांत का अभा होने के करण ये ओर जब किसी और ही किसी ओर ही से उत्पन होनी चाहिए इस प्रगार कोई व्युस्ता ही नहीं रहती है तर दहा नवस्ता उपस्तित हो जाती है